नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का नए साल में आपके अपने चैनल शॉटन क्रिस पर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि फिक्स डिपोजिट में सबसे यादा कौन से बैंक में इंटरस्टेट मिल रहा है इस वीडियो में मैं सभी पब्लिक सेक्टर बैंक के FD rates का कंपैरिजन करने वाला हूँ यहाँ पर मैं 1 साल, 2 साल, 5 साल और 10 साल के FD rates शेयर करने वाला हूँ जिने देखकर आप चन्द मिंटों में सभी 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लेटेस्ट इंटरस्ट रेट्स जान पाएंगे वैसे देखा जाए तो सभी सरकारी बैंक्स एक समान सुरक्षित होते हैं सभी में आपका पैसा 5 लाग तक DICC द्वारा इंशोर्ड होता है लेकिन इसके बावजूद सभी बैंक्स के FD इंटरस्टेट्स अलग अलग होते हैं हम उसी बैंक का चुनाव करते हैं जो भी हमारे घर या ओफिस के आसपास होते हैं बिना ये जाने कि दूसरे बैंक में हमें हमारी सेम टैन्योर की FD पर कुछ ज़्यादा ब्याच मिल सकता है चाहे वो आदा परसंड ही क्यों ना हो अगर आप छोटी FD करवा रहे हैं तो शायद आपको उतना फायदा ना हो लेकिन अगर आप एक लाग, दो लाग, पांच लाग या दस लाग की FD करवा रहे हैं तो आदा परसंड भी आपको ज़्यादा मुनाफ़ा दे सकता है इसलिए दोस्तों आप लोगों के लिए जागरूक रहना बेहत जरूरी है तभी दोस्तों मैं अपने इस चैनल के माध्यम से सभी बैंक्स के लेटेस्ट FD इंटरस्टेट्स पर रेगूलर अपडेट्स देता रहता हूँ अगर आप भी रेगूलर अपडेट्स पाना चाते हैं या फिर यू कहें कि अपने आपको जागरूक रखना चाते हैं तो आप मेरे चैनल Short and Crisp को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आईए बिना देर किये शुरू करते हैं वीडियो को और कंपेर करते हैं 2021 के सभी पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लेटेस्ट एबडी इंटरस्टेट्स दोस्तों सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दू कि आज के दिन टोटल 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं जिने DICC इंशोर्ट करता है DICC याने Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation जो की Reserve Bank of India की सबसीडरी है आईए सबसे पहले कंपेर करते हैं एक साल की FD के इंटरस्टेट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सभी 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लेटेस्ट इंटरस्टेट्स मेंचन किये हैं साथ ही यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि कौन सा बैंक इंटरस्ट कैलकुलेशन के लिए Compounding Yearly और Compounding Quarterly Method यूज़ कर रहा है साथ ही यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि इन बैंक्स ने लास्ट कब अपने इंटरस्टेट्स रिवाइस किये हैं उधारन के तोर पर Bank of India की अगर बात करें तो इस बैंक ने लास्ट अपने एक अक्टूबर को रेट्स रिवाइस किये थे उसके बाद आज दिन तक उन्होंने अपने रेट्स रिवाइस नहीं किये हैं इंटरस्टेट्स के अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे अधा ब्याज आज की दिन Bank of India, Canera Bank, Punjab and Sin Bank और Union Bank ये चारो ही बैंक, मैक्सिमम ब्याज 5.25% का एक साल की FD पर regular customer को दे रहे हैं लेकिन इन चारो बैंकों में से Canera Bank एक इकलोता ऐसा बैंक है जो आज की दिन Interest Calculation के लिए Compounding Quarterly Method यूज़ कर रहा है तो जो इफेक्टिव रेट बाकी बैंकों के मुकाबले Canera Bank में आपको मिलेगा वो होगा 5.35% इसको आप एक उधारन के तोर से समझ सकते हैं मान लीजिए आप एक एक लाग रुपे की इन चारो बैंकों में FD करवाते हैं तो जो Maturity Amount आपको Maturity पर मिलेगा वो होगा 1.5.250 रुपे वहीं Canera Bank में जो Maturity Amount आपको मिलेगा वो होगा 1.5.350 रुपे क्योंकि Canera Bank Interest Calculation के लिए Compounding Quarterly Method यूज़ कर रहा है चाहे थोड़ा ही सही लेकिन बाकी तीन बैंकों के मुकाबले यहाँ पर आपको थोड़ा ब्याज के तोर पर एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा Senior Citizens के अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी Bank of India, Canera Bank, Punjab and Sin Bank और Union Bank सबसे रहादा ब्याज ओफर कर रहे हैं जो की 5.75% है इसके अलाबा, Punjab National Bank भी यहाँ पर Senior Citizens को 5.7% का ब्याज ओफर कर रहा है जो की Compounding Quarterly है तो जो Effective Rate आपको यहाँ पर मिलने वाला है वो होगा 5.82% और सबसे आदा ब्याज Senior Citizens को यहाँ पर Canera Bank ही दे रहा है क्योंकि Canera Bank नॉर्मली ओफर कर रहा है 5.75% और जो की Compounding Quarterly है तो जो Effective Rate आपको यहाँ पर मिलने वाला है वो होगा 5.88% Super Senior Citizens के अगर बात करें तो यहाँ पर सबसे आदा ब्याज Indian Overseas Bank ओफर कर रहा है जो की Senior Citizens के मुकाबले 0.25% extra ब्याज देता है Super Senior Citizens को Super Senior Citizens वो होती है जिनकी एज 80 years and above होती है अगर आप 80 years and above है तो यह आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है बाकी सबी बैंक्स के अगर बात करें तो वो Senior Citizens और Super Senior Citizens में कोई rate difference नहीं करता है Indian Oversies एकलोता ऐसा बैंक है जो Super Senior Citizens को Senior Citizens के मुकाबले 0.25% extra ब्याज देता है और यहाँ पर आप यह भी देख सकते हैं कि Punjab National Bank एकलोता ऐसा बैंक है जिसने रिसेंटली 1 जनवरी 2021 को अपने rate wise किये है आईए अब 2 years tenure की FD का interest rate का comparison करते हैं यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि सबसे आदा बैंक ही offer कर रहा है जो कि 5.4% for regular customer है और 5.9% for senior citizen है लेकिन क्योंकि यह interest calculation के लिए compounding quarterly method यूज़ करता है तो जो effective rate normal citizens को मिलने वाला है वो होगा 5.51% और senior citizens के लिए यह होगा 6.31% इसके लाबा बाकी बैंकों के अगर बात करें जैसे कि Punjab National Bank तो यह बैंक भी regular customer को 5.2% और senior citizens को 5.7% का ब्याज offer कर रहा है लेकिन यह भी compounding quarterly method यूज़ कर रहा है interest calculation के लिए तो effective rate regular customer को 5.3% पड़ेगा और senior citizen और super senior citizen को 5.99% का पड़ेगा बाकी बैंकों के अगर बात करें तो यह बैंक 5% से लेकर 5.3% तक का regular customer को ब्याज दे रहे है महीं senior citizens के लिए 5.3% से लेकर 5.8% तक का ब्याज यहाँ पर मिल रहा है इंडियन overseas इकलोता ऐसा बैंक है जो senior citizens से super senior citizens को 0.25% एक्स्टा ब्याज दे रहा है जो की 5.95% है आए अब 5 year tenure की FD का interest rates का comparison करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि बाजी कैनरा बैंक ही मार रहा है क्योंकि यह regular customer को 5.5% और senior citizens को 6% का ब्याज दे रहा है महीं compounding quarterly की वज़े से जो effective rate यहाँ पर regular customer और senior citizens को मिलने वाला है वो होगा 6.28% और 6.94% बाकी बैंकों के अगर बात करें तो यहाँ पर Punjab National Bank अप टू 5.7% regular customer के लिए और senior citizens के लिए 6.67% तक का ब्याज दे रहा है महीं Yuko Bank भी regular customer को 5.64% और senior citizens को 6.28% तक का ब्याज दे रहा है महीं Indian Overseas Bank भी यहाँ पर super senior citizens को 5.95% तक का ब्याज दे रहा है आए अब 10 साल के tenure के FDK इंटरस्टेट्स जानते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाजी कैंटरा बैंक ही मार रहा है क्योंकि यह interest calculation के लिए compounding quarterly method यूज कर रहा है तो जो effective rate regular customer को यहाँ पर मिलने वाला है वो होगा 7.27% और senior citizens के लिए यह होगा 8.14% इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आप 10,000 की FD कराते हैं तो हर साल के लिए आपको 727 रुपे ब्याज के तोर पर मिलेंगे जो कि regular customer के लिए होंगे महीं senior citizens के लिए यह 814 रुपे होंगे बाकी banks के अगर बात करें तो यहाँ पर regular customer को 6.93% तक का effective date मिलने वाला है जो कि Punjab National Bank offer कर रहा है इसके लावा Yuko Bank 6.44% तक का ब्याज देगा वहीं बाकी और other banks की बात करें तो वो 5% से लेकर 5.6% तक का regular customer को 10 साल की FD पर ब्याज दे रहे हैं Senior citizens के अगर बात करें तो यहाँ पर उनको 7.79% तक का effective date मिलने वाला है जो कि Punjab National Bank offer कर रहा है इसके लावा Yuko Bank भी 7.27% तक का effective date दे रहा है बाकी other banks की बात करें तो वो 5.4% से लेकर 6.2% तक का Senior citizens को ब्याज दे रही है दोस्तों आशा करता हूँ आपके लिए जानकारी महत्पुन सावित हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक जरू करें तो कि आपका एक लाइक मुझे आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें अब जल्द मिलूँगा आपसे अपनी अकली वीडियो में तब तक के लिए साफदान रहिए, सुरक्षित रहिए, जैह हिन